नमस्कार, सिटी पोस्ट में आपका स्वागत है। मैं स्नेहा भारती आपके साथ। बिहार के पूर्व शिक्षा मंत्री और जदयू विधायक mewalal chaudhary के निधन के बाद से सियासी गलियारे में शोक की लहर छा गई है। आपको बता दें कि जदयू अध्यक्ष आरसीपी सिंह ने उनके निधन पर अपना शोक जाहिर किया है। वहीं नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने mewalal chaudhary के निधन पर गहरी संवेदना जाहिर की है। चौंकाने वाली बात यह है कि पूर्व शिक्षा मंत्री के निधन पर बिहार के सीएम की तरफ से कोई प्रतिक्रिया नहीं आई है। ट्वीट कर mewalal chaudhary के निधन पर तेजस्वी यादव ने लिखा है कि बिहार के पूर्व मंत्री एवं तारापुर से जदयू विधायक श्री mewalal chaudhary का कोरोना संक्रमण से हुई असामयिक निधन पर गहरी शोक संवेदना व्यक्त कर उन्हें भावभीनी श्रद्धांजलि अर्पित करता हूं। ईश्वर दिवंगत आत्मा को शांति तथा परिवार को दुख सहने की शक्ति प्रदान करे। वहीं जदयू की तरफ से भी उन्हें श्रद्धांजलि दी गई है। आपको बता दें कि उसके तुरंत बाद नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने ट्वीट कर सरकार को भी आड़े हाथों लिया है। आपको बता दें कि तेजस्वी ने सरकार को आड़े हाथों लेते हुए लिखा है, जब सरकार को जागना चाहिए था तब सरकार कोरोना बीमारी को ही नकार रही थी, फिर माना तब नमस्ते ट्रंप और एमपी में सरकार बना ताली थाली बजवा दिया बत्ती जलवा रही थी, और अब मामले बढ़े तो गेंद राज्यों के पाले में फेंक दिया। जब केंद्र सरकार का कोई दायित्व नहीं है तो नहीं है किस लिए, इस तरह से क्वेश्चन किया है उन्होंने चुनाव के लिए। आपको बता दें आगे उन्होंने सरकार से सवाल किए हैं। उन्होंने लिखा है, कोरोना संकट को एक साल बीत गया पर केंद्र सरकार ने अब तक क्या ठोस कार्य किया, हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर को कितनी मजबूती दी, पीएम केयर फंड का कहां सदुपयोग हुआ, आरोग्य सेतु ऐप कितना कारगर हुआ, टीकाकरण की गति कछुआ चाल क्यों है, वेंटिलेटर, O2, जरूरी दवाओं, बेड और संजीदगी की कमी क्यों है। इस तरह से उन्होंने आज सरकार से सवाल किए हैं। नेता प्रतिपक्ष ने एक तरफ जहां शोक संवेदना व्यक्त किया है, वहीं सरकार पर सवाल खड़े किए हैं। तेजस्वी यादव ने एक बार फिर से bihar sarkar और केंद्र सरकार को आड़े हाथों लिया है। अगर आपको ये खबर अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, फेसबुक पेज को भी लाइक और फॉलो कीजिएगा। धन्यवाद।